Hello guys, welcome back to my channel. अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पे, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मैं बता दूं मेरा नाम है संध्या सिंह। और अगर आप पुराने हैं तो आपको पता ही है आज इस वीडियो में क्या होने वाला है। ऑब्वियसली oiling सेशन होने वाला है, क्योंकि I think last one week से मैंने एक भी oiling सेशन नहीं किया है, जिसकी वजह से मेरे बाल है ना मेरे को चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं, अरे तेल लगाओ, हमें तेल डालो, हमारी खुराक कहाँ है। तो मैं ना आज उनकी खुराक लेके आई हूँ। That means कि आज हम oiling करने वाले हैं। अब oiling भी कौन सी करने वाले हैं, मेरे फेवरेट ऑयल से करने वाले हैं हम oiling. पता है कौन सा? Aloe vera coconut oil, जो कि अभी रिसेंटली मैंने कुछ टाइम से बनाना स्टार्ट किया है। ये रहा मेरा aloe vera oil. सॉरी, मैंने इसी में बनाया था तो मैं इसी में लेके बैठ गई हूँ। ओके, इससे पहले जब मैंने बनाया था तो उसका कलर, जो उसका शेड था वो थोड़ा येलोइश था, मतलब मस्टर्ड ऑयल की तरह था। वो इसलिए क्योंकि उस टाइम कोकोनट ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा थी, एलोवेरा की कम थी। इस बार इसका कलर जो है वो ग्रीन है, क्योंकि इस बार एलोवेरा की क्वांटिटी ज़्यादा है और कोकोनट ऑयल की कम है। आ, इस Aloe vera coconut oil मैंने जो बनाया है उसकी वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप न्यू हैं तो मैं एक बात बताना भूल गई, मैंने एक oiling सीरीज शुरू की है जिसमें मैं मार्केट में जितने भी ऑयल अवेलेबल हैं या जितने मैं बना सकती हूँ वो सारे वन बाय वन ट्राई करके दिखाऊंगी और मैं भी देखूंगी कि मेरे बालों पे क्या रिजल्ट निकलता है। तो इस तरीके से अगर आप इंटरेस्टेड हैं जानने में कि अभी तक मैंने कौन कौन से ऑयल यूज़ कर लिए हैं, तो hair oiling सीरीज़ को चेक करना ना भूलें। ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो के साथ। ये रहे मेरे बाल जिनमें सात दिनों से बिल्कुल भी तेल नहीं पड़ा है, रूखे सूखे से। वैसे एक बात है, पहले से तो बहुत ठीक हो गए हैं, इतनी oiling कर करके पहले तो बिल्कुल ही झाड़ू से थे। हाँ, ओके, वन मोर थिंग, आज हम जो एप्लीकेशन मेथड है हमारा वो मेरा फेवरेट वन होने वाला है, जो मैं यूजुअली कॉटन से लगाती हूँ। तो लगाने से पहले मैंने इसको थोड़ा सा लिप बाम कर लिया है, क्योंकि ये थोड़ा गर्म ऑयल लगे ना आपके रूट्स पे तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि इससे आपकी ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज़ होती है, तो वो आपके हेयर्स के लिए, हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
मेरी तरह oiling करने के लिए सबसे पहले अपने बालों को कोम कर लें। कोम करने के बाद दो सेक्शंस में डिवाइड कर लें, बीच में से मांग निकाल के मतलब। फिर थोड़े थोड़े बाल लेके, थोड़ा थोड़ा सेक्शन लेके और मांग में, रूट्स में अपने ऑयल लगाते जाएं। ध्यान रखें यहाँ पर मैं लेंथ में नहीं लगा रही हूँ, यहाँ पर मैं रूट्स में oiling कर रही हूँ। इस तरीके से oiling करने से आपकी एक एक रूट को ऑयल मिल जाता है और ये इसलिए मेरा सबसे फेवरेट मेथड है, क्योंकि इसमें तेल बिल्कुल भी वेस्ट भी नहीं होता है और आपकी रूट्स को भी अच्छे से ऑयल मिल जाता है।
एक साइड हो जाने के बाद उसको हल्के हाथ से थोड़ा सा मसाज दें, लाइटली वन मिनट और फॉर टू मिनट, इससे ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है इस टाइम, क्योंकि लास्ट में हम हैवी मसाज देने वाले हैं। रूट्स में ऑयलिंग करने के बाद, थोड़ी सी मसाज करने के बाद अब बारी आती है लेंथ की। अब आपको अपने बालों को फिर से दो सेक्शन में डिवाइड करना है। थोड़े थोड़े बाल लेके अपने लेंथ पे आपको ऑयलिंग करनी है, ताकि लेंथ से आपका बाल जो यूजुअली ड्राई होता है, मेरा तो बहुत ड्राई रहता है, तो वो ड्राइनेस चली जाए, उसको क्योर कर सके इसके लिए। तो ये जैसे आप देख रहे हैं मैं पूरी पूरी नीचे लेंथ तक लगा रही हूँ, आपको भी इसी तरीके से करना है। जो इसमें एलोवेरा पड़ा था, जो मैंने काट के डाला था, वो एलोवेरा वेस्ट ना हो इसके लिए उस एलोवेरा को हाथ में लेके मैं बालों के ऊपर रब कर रही हूँ, क्योंकि एलोवेरा ने बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अगर मैं एलोवेरा ऐसे ही निकाल के फेंक दूँगी तो तेल भी वेस्ट हो जाएगा। इसके लिए मैं एलोवेरा के पीसेस को रब करके उसके बाद उसे फेंकूँगी ताकि उसका ऑयल यूज़ हो जाए। अब मैं मेरे बालों को नीचे से ज़्यादा डिप कर रही हूँ, क्योंकि नीचे से ही मेरा बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहता है एंड साइड से, that's why. तेल में डिप करने के बाद और इसके बाद मैं अपने लेंथ में पूरे ओवरऑल उसको लगा रही हूँ, प्रेस कर रही हूँ ताकि वो नीचे ना टपके, वरना इस तरीके से लगाने पे तेल नीचे बहुत ज़्यादा टपकता है। ये Heavy oiling आपके बालों के लिए बहुत ही हेल्दी है, क्योंकि इससे आपका हेयर फॉल फर्स्ट टाइम में ही कम हो जाएगा, आपकी ड्राइनेस फिफ्टी परसेंट क्योर हो जाएगी, आपका dandruff चला जाएगा, आपकी जो रूट्स हैं वो स्ट्रॉन्ग होंगे, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा जिससे आपकी हेयर ग्रोथ बढ़ेगी, आपके हेयर सॉफ्ट सिल्की शाइनी होंगे। इसके अलावा आपकी जो ग्रे हेयर हेयर्स की प्रॉब्लम होती है वो भी कहीं हद तक क्योर होगी, लेकिन इसके लिए आपको रेगुलर करना पड़ेगा ये चीज़।
फर्स्ट टाइम में आप हेयर फॉल और ड्राइनेस और dandruff के ऊपर रिज़ल्ट देख सकते हैं। बाकी रिज़ल्ट के लिए लाइक हेयर ग्रोथ के लिए इन और ग्रे हेयर को क्योर करने के लिए आपको इसके संग रेगुलर होना पड़ेगा। इस तेल को लगाना भी बहुत आसान है और बनाना भी बहुत आसान है और इसके जो बेनिफिट्स हैं वो अनलिमिटेड हैं। मैं Heavy hair oiling इसलिए करती हूँ क्योंकि मेरे बालों में ड्राइनेस ज़्यादा है, नीचे से ड्राई है, रूट से ऑयली हैं, तो ड्राइनेस को क्योर करने के लिए मैं इतना Heavy hair oiling करती हूँ। और यकीन मानिए इतनी हेयर Heavy hair oiling करने के बाद फिफ्टी परसेंट मेरा सिक्सटी परसेंट मेरा ड्राइनेस चला ही जाता है। अब बचे हुए ऑयल को, पूरे के पूरे ऑयल को मैं अपने क्राउन एरिया में डाल रही हूँ। कहते हैं यहाँ पर तेल डालने से बुद्धि आती है, मेरे ख्याल से शायद थोड़ी सी आ जाए, मतलब दिमाग अक्ल ये आता है, तो I think थोड़ा मेरे में भी आ जाएगा, इसलिए मैंने बचा हुआ पूरा ऑयल वहाँ डाल दिया है। अब मैं मेरे बालों को फाइव मिनट्स की तो मसाज दूंगी ही दूंगी, फाइव मिनट्स के कम से बिल्कुल भी नहीं।
मैंने कोम क्यों नहीं किया है और मैंने कोई हेयर स्टाइल क्यों नहीं किया, वो इसीलिए नहीं किया क्योंकि आप जानते हैं कि ऑयलिंग के तुरंत बाद अगर कोम करो तो थोड़ा हेयर फॉल ज़्यादा होता है।
मसाज करने के बाद मैं इन्हें सिक्योर कर रही हूँ।
ऑलरेडी मुझे हेयर oiling के टाइम पे ही काफ़ी हेयर फॉल हो जाता है, मुझे कोम करने की कोई ज़रूरत नहीं है अपना हेयर फॉल बढ़ाने के लिए। ये थी आपकी ओवरऑल hair oiling वीडियो आज की। ओके, अगर आपने इसे एंजॉय किया है, आपको इसमें मज़ा आया है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें, share ज़रूर करें, like ज़रूर करें। आपने एक चीज़ नोटिस की, मैं कभी वीडियो की स्टार्टिंग में नहीं कहती हूँ कि बिना वीडियो देखे मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए। ऑब्वियसली हम छोटी से छोटी चीज़ भी लेते हैं तो चेक करके ठोक बजा के लेते हैं। यहाँ तो चैनल सब्सक्रिप्शन की बात है, although it's free still check करके फिर SUBSCRIBE करना चाहिए ना। तो इसीलिए आपने वीडियो देख ली, आपको अच्छा लगा, अगर आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करिए, share करें मेरी वीडियो को और मेरी वीडियो को like ज़रूर करें। कमेंट कमेंट भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ये भी आपका फ्री है टोटली। जल्दी से मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में वापस से आती हूँ, वापस से आके आपसे मिलती हूँ। जब तक के लिए आप अपनी रिक्वेस्ट जो है वो कमेंट सेक्शन में छोड़ दीजिए। जिनकी रिक्वेस्ट अभी भी पेंडिंग चल रही है, don't worry, मुझे याद है आपकी रिक्वेस्ट पेंडिंग में है, मैं जल्द से जल्द उसे भी करूँगी, इसलिए टेंशन ना लें। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं मेरे सुपर शाइनी हेल्दी हेयर्स के साथ, एंड तब तक के लिए tata, bye bye, take care, bye.